हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग क्लास नाइन्थ के पॉलिनॉमियल चैप्टर का कुछ एमसीक्यू सॉल्व करेंगे, जिसमें पहला सवाल है कि x square minus two x plus one is a polynomial in one variable, two variable या थ्री वेरिएबल। कितने वेरिएबल में पॉलिनॉमियल है, या फिर ये ऑप्शन लिखा हुआ है लास्ट में कि नन ऑफ एबव, मतलब इनमें से कोई नहीं। तो कोई भी पॉलिनॉमियल अगर वन वेरिएबल में होता है तो उसमें केवल एक्स दिखाई देगा या फिर केवल वाई या फिर केवल जेड। लेकिन यहाँ यहाँ की बात करें तो यहाँ पर भी केवल एक्स ही है। अगर कि कोई पॉलिनॉमियल में मान लो इस प्रकार लिख दिया जाए x square plus two y, तो ये जो हो जाता है इसमें एक्स और वाई दोनों हैं, इसलिए ये हो जाएगा टू वेरिएबल्स में है। लेकिन यहाँ पर अगर हम देखें तो हमें बताना क्या है कि कितने वेरिएबल में है, तो इस वाले जो पॉलिनॉमियल दिया हुआ है इसमें केवल और केवल x दिख रहा है, इसलिए ये वन वेरिएबल में होगा। तो ऑप्शन हमारा जो होगा वो ये सही होगा। ठीक है, अब दूसरा सवाल देख लेते हैं। The coefficient of x square in three x cube plus two x square minus x plus one. इसमें कॉफिशियंट बताना है एक्स स्क्वायर का। तो एक्स स्क्वायर का जो कॉफिशियंट होता है, किस कोई भी पॉलिनॉमियल मान लो लिख दिया जाए कि x square two x square और प्लस थ्री एक्स, तो इसमें अगर हमें एक्स स्क्वायर का कॉफिशियंट बताना हो तो इसमें जो मल्टीप्लाई करके लिखा होता है वही उसका कॉफिशियंट होता है। जैसे अगर हम इसमें एक्स का कॉफिशियंट पूछें तो एक्स का कॉफिशियंट हमारा हो जाएगा थ्री। तो जो पॉलिनॉमियल दिया गया है इस पॉलिनॉमियल में अगर हम देखें तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर हमारा यहाँ पर लिखा हुआ है, तो एक्स स्क्वायर का जो मल्टी मल्टीप्लाई किया गया है वो टू से मल्टीप्लाई किया गया है, इसलिए एक्स स्क्वायर का जो कॉफिशियंट होगा वो टू होगा। इस प्रकार ऑप्शन बी जो होगा वो सही होगा, यानी करेक्ट होगा। तीसरा सवाल लिखा है ये binomial of degree twenty in the following. इसमें बताना हमें क्या है कि एक ऐसा बायोनॉमियल है जो जिसकी डिग्री ट्वेंटी है। तो डिग्री ट्वेंटी बायोनॉमियल का मतलब होता है जिसमें दो टर्म हो, ऐसा पॉलिनॉमियल होगा जिसमें डिग्री जो टर्म होगा वो टू होगा। जैसे लिख दिया जाए कि एक्स स्क्वायर प्लस फाइव, तो इसमें एक टर्म ये हो गया और दूसरा टर्म ये हो गया, तो इस प्रकार से ये बायोनॉमियल कहलाता है। अब हमें डिग्री बताना है, तो कोई भी पॉलिनॉमियल की जो डिग्री होती है वो अधिकतम पावर होता है, मैक्सिमम पावर जो होता है। इसे लिख दिया जाए एक्स के power fifteen plus three x के पावर फोर प्लस टू। तो इस प्रकार एक पॉलिनॉमियल अगर है तो इसकी डिग्री हमें बताना है, तो डिग्री जो होगा वो फिफ्टीन होगा। अब हम सवाल को देख लेते हैं कि सवाल में क्या है। तो यहाँ पर देखें ऑप्शन दिया हुआ है बीस एक्स प्लस वन, बीस यानी ट्वेंटी एक्स प्लस वन, इसमें दो टर्म है यानी बायोनॉमियल तो है, लेकिन डिग्री हमें कितना लाना है ट्वेंटी, तो इसमें डिग्री ट्वेंटी नहीं है। और ये एक्स अपान ट्वेंटी ये और प्लस वन ये भी एक क्या है बायोनॉमियल है, तो इस प्रकार से ये भी हमारा क्या हो जाएगा रॉन्ग हो जाएगा। लेकिन ऑप्शन सी की बात करें तो इसमें देखें एक टर्म ये हो गया और एक टर्म ये हो गया, और डिग्री की बात करें तो ये ट्वेंटी इसमें लगा हुआ है पावर, इसलिए ये हो जाएगा एक बायोनॉमियल होगा और फिर डिग्री भी इसकी क्या होगी ट्वेंटी होगी। तो इस प्रकार से जो ऑप्शन होगा वो ऑप्शन सी सही होगा।
अब देखिए the degree of four x cube minus twelve x square plus three x plus nine is, हमें डिग्री बताना है। जो पॉलिनोमियल दिया हुआ है कि four x cube minus twelve x square plus three x plus nine, इसकी डिग्री बताना है। तो अगर हमको इसकी डिग्री बताना है तो कोई भी पॉलिनोमियल अगर इस प्रकार से दिया होता है कि यहाँ पर देख लेते हैं, अगर three x square plus two x plus one इस प्रकार से एक पॉलिनोमियल दिया हुआ है तो इसकी डिग्री बताना है। तो इसमें देखा जाता है कि एक्स का जो मैक्सिमम पावर होता है, तो मैक्सिमम पावर यहाँ पर टू है, इसलिए इसकी जो डिग्री हो जाएगा इसका टू हो जाएगा। तो हमें जो पॉलिनोमियल दिया गया है वो पॉलिनोमियल है चार x cube minus twelve x square plus three x plus nine. तो इसकी अगर बात करें तो इसमें जो डिग्री देखी जाए तो सबसे अधिकतम पावर ये थ्री है, एक्स का जो मैक्सिमम पावर थी, इसलिए इसकी डिग्री भी क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। तो ऑप्शन डी करेक्ट होगा। अब देखिए पांचवा सवाल क्या है कि x square minus x is dot dot polynomial, ये बताना है कि ये लीनियर है, क्वाड्रेटिक है, क्यूबिक है, कौन सा पॉलिनोमियल है। तो कोई भी पॉलिनोमियल जो होता है वो लीनियर होता है यदि उसका जो डिग्री हो वह वन हो। मतलब जैसे अगर लिख दिया एक्स प्लस वन, तो एक पॉलिनोमियल इस प्रकार है जिसकी डिग्री जो है वो वन है, क्योंकि एक्स का मैक्सिमम पावर कितना है, वन है, इसलिए ये हो जाएगा हमारा लीनियर। इसी प्रकार अगर हम दूसरा देख लेते हैं क्वाड्रेटिक क्या होता है, तो क्वाड्रेटिक में जो होता है कि x square plus two x, तो इसका जिसकी डिग्री क्या होती है टू, मतलब कोई पॉलिनोमियल हो जिसकी डिग्री टू हो तो वो क्वाड्रेटिक कहलाता है। तो यहाँ और तीसरा है क्यूबिक पॉलिनोमियल, तो क्यूबिक पॉलिनोमियल भी देख लेते हैं। अगर कहीं लिखा हो x cube plus three x plus two, तो इसकी डिग्री कितनी है, थ्री है। इस प्रकार से ये जो पॉलिनोमियल होगा यह क्यूबिक पॉलिनोमियल कहलाता है। तो हमें जो सवाल दिया गया है उसमें है क्या कि एक्स स्क्वायर माइनस एक्स, तो इसकी बात करें तो इसमें जो एक्स का मैक्सिमम पावर है वो टू है, यानी कि इसकी डिग्री क्या हो जाएगी, टू हो गई। और डिग्री जब टू हो गया तो ये पॉलिनोमियल कैसा होगा, क्वाड्रेटिक होगा, तो ऑप्शन बी करेक्ट होगा। छठा सवाल देख लेते हैं, x minus x cube is ये डॉट डॉट पॉलिनोमियल, इसमें भी बताना है कि ये कैसा पॉलिनोमियल है। तो इसमें भी डिग्री अगर बात करें तो डिग्री कितनी होगी, थ्री होगी, क्योंकि एक्स का मैक्सिमम पावर कितना है, थ्री है। और जब डिग्री थ्री है तो ये कैसा पॉलिनोमियल होगा, क्यूबिक पॉलिनोमियल होगा, यानी ऑप्शन सी करेक्ट होगा। इसमें देख लेते हैं क्या है कि सातवां सवाल, one plus three x is ये dot dot polynomial, one plus three x है, ये कैसा पॉलिनोमियल है, तो इसमें बताना है लीनियर, क्वाड्रेटिक, क्यूबिक। अभी हमने बताया कि जो जिसकी डिग्री अगर वन होगी तो वो लीनियर होगा, डिग्री टू होगी तो क्वाड्रेटिक होगा, और डिग्री थ्री होगी तो वो क्यूबिक होगा। तो यहाँ पर जो है one plus three x, one plus three x है तो इसकी जो डिग्री होगी वो हमारा हो जाएगा वन, क्योंकि मैक्सिमम पावर इसका कितना है वन, तो डिग्री क्या हो गई इसकी वन, और डिग्री वन हो गई तो इसका जो ये कैसा पॉलिनोमियल होगा, लीनियर पॉलिनोमियल होगा।
आठवां सवाल, the value of f x इतना हो x is equal to minus one. हमें एक्स की वैल्यू फाइंड करना है जब एक्स बराबर कितना हो, माइनस वन हो। तो यहाँ पर एक्स के स्थान पर रख देते हैं तो ये हो जाएगा एफ ऑफ कितना रखना है, माइनस वन। तो यहाँ पर माइनस वन रखेंगे तो पाँच इंटू में माइनस वन और माइनस चार और माइनस वन का स्क्वायर प्लस में थ्री, और जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा माइनस फाइव और ये आएगा माइनस चार यानी माइनस फोर और प्लस में थ्री, तो ये हो जाएगा कितना, माइनस नाइन और प्लस थ्री है यानी कि माइनस सिक्स हो जाएगा। तो इसका जो आंसर आएगा एफ एक्स का वैल्यू एक्स बराबर माइनस वन पर एफ एक्स का मान जो आएगा वो आएगा माइनस सिक्स, यानी ऑप्शन सी जो होगा वो करेक्ट होगा। नौवां सवाल देख लेते हैं कितना है। The value of the value of P T बराबर इतना इतना हो टी बराबर जीरो। जब टी बराबर जीरो हो तब हमें पी टी की वैल्यू फाइंड करना है, मतलब हमें करना क्या है कि टी के स्थान पर जीरो रख देना है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो पी टी यानी पी जीरो निकालना है, तो ये टू तो ऐसे रहेगा, प्लस टी के स्थान पर जीरो हो जाएगा और प्लस टू इंटू जीरो हो जाएगा, क्योंकि जीरो का स्क्वायर जीरो ही आएगा, माइनस ये भी क्या होगा, जीरो होगा, क्योंकि क्यूब करेंगे तो जीरो आएगा। तो ये हो गया टू और प्लस में ये है कितना, ये भी जीरो, बाकी सब जीरो हो जाएंगे, तो केवल आंसर इसका टू आएगा। इस प्रकार से इसका जो ऑप्शन होगा वो ऑप्शन ये सही होगा। दसवां सवाल देख लेते हैं, zero of the polynomial f x is इतना f x equal to x plus seven is. हमें इसका पॉलिनोमियल का जीरो ज्ञात करना है। अगर जीरो ज्ञात करना होता है तो हमें करना क्या पड़ता है कि जो एफ एक्स दिया है इसको जीरो के इक्वल कर देंगे, तो f x is equal to जब जीरो करेंगे यानी कि two x plus seven is equal to zero, तो two x is equal to हो जाएगा माइनस सेवन। इसी प्रकार अगर हम एक्स इज इक्वल टू निकालेंगे तो माइनस सेवन और अपान में टू आ जाएगा, ये माइनस सेवन अपान टू। तो इसमें जो ऑप्शन हमारा दिया हुआ है डी ऑप्शन, यानी इसका जो ऑप्शन डी होगा वही करेक्ट होगा।